Hello madam, how are you doing? हमारे पास एक बहुत ही अमेजिंग ऑफर है, क्या आप लोन लेना चाहोगे? और ठा से एकदम फ़ोन कट। बस भैया यही होता है बैंकिंग करियर। हमने तो यही सुना है, हमने तो यही आज तक देखा है। नहीं, एक करियर और देखा है आपने बैंकिंग का। आप जब बैंक में जाते हो तो साइड में जाके बिल्कुल कॉर्नर में एक छोटा सा वर्क स्टेशन होता है, वहाँ पर ऐसे ओपनिंग होता है और यहाँ से कैश ट्रांजैक्शंस होती हैं कि एक तेरा एक मेरा, दो तेरे दो मेरे, तीन तेरे तीन मेरे, हो गया, नोट गिन लिए, सब ठीक है, जितने पैसे मांगे तो उतने मिल गए। तो बस भैया ये दो करियर्स हैं और इन्हीं में हम मतलब करते हैं बैंकिंग वगैरह। नहीं, बहुत ही डिटेल में और डिफरेंट करियर्स को एक्सप्लोर करते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सार्थक, मैं हूं एक करियर एजुकेटर। इस चैनल पर आपको कॉमर्स करियर, कॉमर्स Colleges से रिलेटेड बहुत ही डिटेल में वीडियोस मिल जाएंगी। ये है banking courses after 12th commerce. देखो 12th commerce के बाद आप या तो डिग्री कर सकते हो बैंकिंग में या फिर डिप्लोमा सर्टिफिकेशन कर सकते हो। तो पहले डिग्री का डिस्कशन करते हैं। BBA in banking and finance भैया बहुत सारे Colleges में अवेलेबल है? नहीं, बहुत ही लिमिटेड Colleges में आपको BBA in banking and finance मिल जाएगा। भैया हर जगह बीबीए ही होता है, कुछ जगह पर BCom in banking and BCom honours in banking भी होगा। ड्यूरेशन है इस डिग्री का 3 इयर्स, 99% केसेस में तो यही होगा, 1% केस में आपको ये 4 इयर्स का डिग्री भी मिलेगा। 10+2 आप किसी भी स्ट्रीम से अगर हो, मैं तो कॉमर्स के लिए बता रहा हूँ, लेकिन आप अगर किसी भी स्ट्रीम से हो तो इस डिग्री को कर सकते हो। मिनिमम 50% क्लास 12th में होने चाहिए। Entrance एग्जाम, जैसे आपने क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का Entrance एग्जाम क्रैक कर दिया है तो वहां पर आप बीबीए इन बैंकिंग कर सकते हो। आपने आईपीयू सेट क्लियर कर दिया, यहाँ से कर सकते हो। और सीयूईटी के थ्रू जितने भी Colleges हैं जो आपको बीबीए इन बैंकिंग प्रोवाइड कर सकते हैं उनमें Admission ले सकते हो। 18 टू 21 का आइडियल एज होता है एनरोल करने के लिए। मॉडरेटली डिफिकल्ट है, ऐसा नहीं कि भैया समझ ही नहीं आ रहा है और ऐसा नहीं कि एकदम से हो गया, मतलब मॉडरेटली आपको यहाँ पर मेहनत करना पड़ेगा। 30 टू 40,000 पर ईयर से आपकी ये फीस यहाँ पर हो सकती है स्टार्ट और 6 टू 7 लाख तक जा सकती है। मैं मैक्स बता रहा हूँ, इंटरनेशनल फीस इसमें इंक्लूड है। अब्रॉड इंस्टीट्यूट्स बहुत सारे गवर्नमेंट और प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटीज़ आपको मिल जाएंगी जो बीबीए इन बैंकिंग कराती हैं। रियल लाइफ सैलरी देखो स्टार्ट होती है 25 टू 35,000 से और जाएगी 40 टू 45,000 तक। भाई आपने BBA in banking and finance किया है तो बैंकिंग फाइनेंस दो इंडस्ट्री तो आपके लिए ओपन ही हो गई। नॉर्मल फाइनेंस से फिनटेक आ गया, बैंकिंग से इन्वेस्टमेंट आ गया और कंसल्टेंसी तो हर जगह आ ही जाता है। आप किसी भी करियर में जाओगे उसका कंसल्टेंसी तो कर ही सकते हो।
डन, ये हो गई आपकी इंडस्ट्रीज। अब आते हैं, अगर आप एक बैंकिंग स्टूडेंट हो तो आपकी लाइफ कैसी होगी, कॉलेज में जाओगे कैसे कैसे वहां पर वर्किंग होगा। देखो पहले तो कॉलेज के लिए रेडी होगे, फिर अपनी क्लासेस करोगे, असाइनमेंट्स करोगे। बैंकिंग सिस्टम जो पूरा का पूरा बैंकिंग सिस्टम है कि भाई टीयर वन में ऐसा होता है, किसी का ऐप अच्छा है, किसी की सर्विसेज अच्छी है, किसी के आप ब्रांच ऑफिस में जाते हो वहाँ पर सर्विसेज अच्छी है, कोई फ़ोन पे बहुत अच्छी सर्विस देता है। डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स को study करोगे बैंकिंग सिस्टम के, ठीक है। उनको समझने के बाद फिर इंटर्नशिप्स वगैरह में अप्लाई करोगे कि भाई ठीक है मुझे एक अच्छे बैंकिंग इंस्टीट्यूशन में इंटर्नशिप करनी है जिससे मैं वर्किंग समझ सकता हूँ या समझ सकती हूँ। फिर अपनी न्यूमेरिकल, लॉजिकल और वर्बल एबिलिटी को डेवलप करोगे, Aptitude को डेवलप करोगे। उसका रीज़न क्या है, आप चाहे जो आसपास बैंक देख रहे हो उनमें जॉब करनी है या फिर आपको वर्ल्ड बैंक में जॉब करनी है, Aptitude स्किल सॉलिड वाले चाहिए। अगर Aptitude आपका अच्छा नहीं है ना, फिर आपको बहुत ज़्यादा इशू हो सकता है। आपको लेक्चर्स, सेमिनार्स और ये सारे फिर अटेंड करने होंगे। जैसे जैसे आप अपने करियर को बिल्ड करते हो ना, ये आपकी लाइफ में आते जाएंगे। फिर लेट नाइट इवनिंग्स तक आप अपने होमवर्क को कंप्लीट करोगे और उसके बाद मस्ती करोगे फ्रेंड्स के साथ। ये आपका पूरा दिन होगा जब आप एज अ बैंकिंग स्टूडेंट अपनी ज़िंदगी को वर्कआउट करते हो। डिप्लोमा कोर्सेज, भैया मैंने डिग्री तो देख लिया, BBA in banking and finance, उसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है diploma in banking and finance, ठीक है। सब कुछ पढ़ाया जाएगा, बस आपको यहाँ पर ड्यूरेशन कम मिलेगा, टाइम कम मिलेगा, फीस कम होगी। ओके जी, ये देख सकते हैं आप basic duration, eligibility ten plus two, entrance moderately difficult है इस एज में इन इंस्टीट्यूट से रियल लाइफ सैलरी और कॉस्ट। इंपॉर्टेंट क्या है, सैलरी इतना ही होता है और कॉस्ट आपका यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे आपको बतानी है वो है अदर कोर्सेज। देखो अगर आप बैंकिंग में डिप्लोमा कर रहे हो ना तो जनरलाइज्ड करना, जैसे बैंकिंग एंड फाइनेंस दो डोमेन्स का आपने डिप्लोमा कर लिया, आपके लिए करियर ज़्यादा ओपन हो गए। डिप्लोमा इन बैंकिंग सिर्फ बैंकिंग ओपन हुआ, डिप्लोमा इन बैंकिंग सिक्योरिटी सिर्फ बैंकिंग सिक्योरिटी वाला पार्ट, और बैंकिंग सर्विसेज मैनेजमेंट सिर्फ सर्विस मैनेजमेंट वाला पार्ट। जितना जनरलाइज्ड डिप्लोमा करोगे उतनी जॉब ज़्यादा मिलेंगी, जितना ये स्पेसिफिक वाले में जाओगे उतना आपको इशू हो सकता है। तो भैया फिर ये जो बेसिक वाले हैं ना, ये ये बनाए क्यों गए हैं? ये बनाए गए हैं जो ऑलरेडी एम्प्लॉयज़ हैं, जो बैंकिंग सेक्टर में वर्क कर रहे हैं, उनको चार साल हो गए जॉब करते हुए, उनको लगा अगर मैंने बैंकिंग सिक्योरिटी में एक डिप्लोमा कर लिया ना तो उनके सामने बहुत सारे लोग घूम रहे हैं ना कि भाई ठीक है मैं इसकी पोजीशन पे आ सकता हूँ, मुझे थोड़ा सा ट्वेंटी थर्टी परसेंट हाइक मिल जाएगा। तो ये वाले होते हैं बहुत स्पेसिफिक। अगर आप सेक्टर के अंदर हो, इन बिटवीन द जॉब हो, तब इनको करना। अगर आप बाहर से जॉब पर्पस के लिए करना चाहते हो, अभी ग्रेजुएट हुए हो या ट्वेल्थ के बाद करना है, तो जितना जनरलाइज करोगे उतना अच्छा आपके लिए होगा।
अगेन यहाँ पर हम देखेंगे रियल लाइफ सैलरी 15 टू 20 के। भैया आपने बहुत कम बता दी, देखो ये मैं आपको जेन्युइन बता रहा हूँ, हवाबाजी कुछ भी मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ। तो एक तो हमने देख लिया बीबीए इन बैंकिंग, एक हमने देख लिया उसका छोटा भाई डिप्लोमा इन बैंकिंग। अब आ जाते हैं सर्टिफिकेट प्रोग्राम की तरफ। सर्टिफिकेट में आपको बैंकिंग ऑपरेशंस रूरल एरिया में और माइक्रो फाइनेंस में आप सर्टिफिकेशन कर सकते हो। गवर्नमेंट ने कहा कि भाई ये रूरल एरिया है, यहाँ पर अगर आपको बैंकिंग करना है तो यहाँ से आपको सर्टिफिकेट करके ही अप्रूवल मिलेगा कि यहाँ पर जाओ और लोगों की हेल्प करो, वो सर्टिफिकेट। एक होता है माइक्रो फाइनेंस, जिन लोगों के पास पैसे नहीं है, कुछ कोलेटरल रखने के लिए नहीं है, लो इनकम ग्रुप में है, इलिटरेट है, उनको लोन चाहिए, वो कहाँ पर आएंगे? वो आते हैं माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के पास, 10 20 50 60 हज़ार का लोन लेने। डन। तो ये दोनों सर्टिफिकेशंस आपको करने होते हैं अगर आपको रूरल एरिया में वर्क करना है। कैसे चलता है जी? सर्टिफिकेट है, आपको यहाँ पर एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा। 3 टू 6 मंथ्स की यहाँ पर आपकी प्रिपरेशन होती है। देखो 1100 रुपीज़ फॉर फर्स्ट अटेम्प्ट, अगर पहली बार सर्टिफिकेट एग्जाम दे रहे हो 1100 रुपये, नहीं हो पाया कोई बात नहीं, जब भी दोगे उसके बाद 1600 रुपये का फॉर्म आपका फिल होगा। 120 एमसीक्यूज होते हैं और 50 आउट ऑफ 100 आपको लाने हैं। Indian Institute of Banking Finance IIBF ये सर्टिफिकेट एग्जाम कंडक्ट करते हैं और सैलरी यहाँ पर भी होती है 12 टू 15,000। मेरी बात समझेंगे, रूरल एरिया में जाओगे वहाँ पर सैलरी आपको कम मिलेगी। आपने भैया ये मुझे सर्टिफिकेट बताया और मेरा मूड बन गया करने का, मैं कहाँ कहाँ पर जॉब कर सकता हूँ, रूरल बैंक्स में, माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशंस में। भाई दोनों सर्टिफिकेट, दोनों के स्पेसिफिक एरियाज, भैया मेरा दिन कैसा होगा, मैं क्या जॉब करूँगा। आप अपने वर्क में जाओगे, वहाँ पर फार्मर्स हैं, वुमेन हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, उनको प्रोसेस समझाओगे फाइनेंस का, ठीक है, उनको पेपर वर्क में सपोर्ट करोगे। उन लोगों में कभी-कभी कॉन्फिडेंस कम होता है, 10-20% लोगों में, उनको हर चीज़ पता है पेपर में क्या चाहिए, लेकिन कॉन्फिडेंस ना होने की वजह से वो पेपर कभी-कभी गड़बड़ कर देते हैं। आपको बहुत प्यार से उनको समझाना पड़ेगा पेपर वर्क कैसे चलता है, लोन करना है या फिर आपको सेविंग करना है, कैसे कैसे वर्किंग होती है। उनकी ग्रीवेंसेस को समझोगे, अथॉरिटीज़ तक लेके जाओगे कि सर ये ऐप को हमें हिंदी में करना पड़ेगा, इंग्लिश में नहीं समझ पा रही है बहुत सारी जनता। ऐसे करते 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 इटरेशंस के बाद आप अच्छे से उनको हेल्प करोगे और जो भी वो आपसे बार बार पूछते हैं उसको बहुत प्यार के साथ दोबारा समझाओगे, ठीक है। कुछ लोग इलिटरेट भी होते हैं, कुछ लोग पहली बार वो डिजिटल सिस्टम को देखते हैं, तो आपको बहुत प्यार से उनको चीज़ें समझानी पड़ती हैं। तो यहाँ पर नॉलेज का गेम नहीं है, 2 3 4 महीने में सब सीख जाओगे, बात है पेशेंस की, ठीक है जी, क्लियर हो गया। एक हमने देखा बीबीए बैंकिंग, फिर हमने देखा उसका छोटा हुआ डिप्लोमा इन बैंकिंग, फिर हमने देखे दो सर्टिफिकेशन जो रूरल एरिया को टारगेट करते हैं।
अब आ जाते हैं certificate programme in general insurance. Moderate level का डिफिकल्टी है, फोर टू ट्वेल्व वीक्स का होता है, ये आइडियल एज है, ठीक है। कॉस्ट इतना, रियल लाइफ सैलरी इतना और इतना ही है। काम क्या है? इंश्योरेंस सेल करने का, लोगों के क्लेम्स, जब इंश्योरेंस का पेमेंट आता है उसको सेटल कराने का और लोगों को एडवाइस देने का, लिटरली उनके इंश्योरेंस और या फिर इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, ठीक है। यहाँ पर कमीशन वर्क थोड़ा सा ज़्यादा होता है, सैलरी बेसिस पर कम वर्क करोगे आप। वर्किंग इंडस्ट्री इंश्योरेंस ये 99% है। फाइनेंशियल प्रोडक्ट में मतलब रेयरेस्ट ऑफ द रेयरेस्ट ही स्टार्टिंग में जॉब्स आपको मिलेंगी। एक ज़िंदगी में दिन कैसा होता है इंश्योरेंस वर्कर का? भाई पहले तो फील्ड के लिए रेडी होते हैं, अपने क्लाइंट्स की लिस्ट बनाते हैं। अगर आप टीयर वन सिटी में हो यहाँ पर ईमेलिंग चलता है, टीयर टू सिटी में वहाँ पर कोल्ड कॉलिंग चलता है, टीयर थ्री सिटी में वहाँ पर घर जाना चलता है, अपने क्लाइंट के घर जाना। तो जिस भी सिटी में हो उसके अकॉर्डिंग आपने लोगों को रीच आउट किया, फिर आपने अपॉइंटमेंट फिक्स किए, अपने क्लाइंट्स के साथ मीटिंग की, उनको प्रोडक्ट्स वगैरह समझाए, सेल्स क्लोज किया और जो भी उनके डाउट है उनको समझा, उनको फिर आंसर किया। तो ये सर्टिफिकेट के थ्रू आप इंश्योरेंस फील्ड में वर्क करते हो। भैया ठीक है, पांचों चीज़ें मुझे क्लियर हो गई, एक डिग्री, एक डिप्लोमा, तीन सर्टिफिकेशन। अब ये जो इंडस्ट्री है जो आपने मुझे बताया बैंकिंग, ये ऐसा तो नहीं है दो तीन चार पाँच साल में बंद हो जाएगी, नहीं। देखो 2.67 trillion, repeat after me, 2.67 trillion with a T का यहाँ पर <laughs> टोटल एसेट्स है, टोटल संपत्ति है बैंकिंग सेक्टर की, ठीक है। क्रेडिट जो हर साल लोन वाला फॉर्मेट होता है ना, अगर इस साल है सौ रुपये, अगले साल हो जाता है एक सौ दस, फिर उससे अगले साल one twenty one, ten percent से इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। इंडिया में जो डिजिटल पेमेंट्स है ना इतने बढ़ गए कि अगर वर्ल्ड में हंड्रेड डिजिटल पेमेंट हो रहा है ना पर डे, तो टू पॉइंट टू इंडिया में हो रहे हैं, और ट्वेंटी फिफ्टी तक third largest domestic banking sector India बन जाएगा। तो ये तो टेंशन छोड़ ही दो कि बैंकिंग में कुछ गड़बड़ हो सकता है, बहुत बड़ा करियर है, ठीक है। अब मेन क्वेश्चन आता है भैया बैंकिंग कोर्स करना किसको चाहिए? देखो दो मिनट में समझा दूंगा, अगर ये नहीं देखा ना ज़िंदगी बोझ है। ये जो आगे का इन्फॉर्मेशन है ये तो आपको कहीं और भी मिल जाएगा, लेकिन जो मैं बताने वाला हूँ ये आपको बहुत ही कम लोग बताएंगे। आ जाते हैं जी, Aptitude आपको होना चाहिए न्यूमेरिकल, क्विक लर्निंग और अलर्ट ब्रेन वाला। जैसे रामानुजन सर थे ना, ऐसे माइंड में कैलकुलेशंस कर लेते थे, राइट। उस टाइप का आपका Aptitude होना चाहिए, चाहे आपको वर्ल्ड बैंक में जॉब करना है, चाहे आपको नॉर्मल बैंक में जॉब करना है, Grow तो करना पड़ेगा। तो Grow करने के लिए आपको ये वाला Aptitude चाहिए। Personality कैसा होना चाहिए? अरे वो यामी गौतम दीदी थी ना, कहाँ पर, विक्की डोनर मूवी में, वो याद करो वो सीन जब आयुष्मान खुराना बैंक में जाता है तो यामी गौतम उनको कैसे ट्रीट करती हैं, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स के थ्रू उनको कोऑपरेट करती हैं, Personality ऑर्गेनाइज्ड होती है, सच बोलती हैं, एक्यूरेसी से काम करती है और सारी गाइडलाइंस और रूल्स को फॉलो करती है। यही सब था। तो बस यही Personality चाहिए बैंकिंग करियर में। और भैया Aptitude तो समझ आ गया मैथ्स वाला, Personality समझ आ गया यामी गौतम वाली, और Interest कैसा होना चाहिए? देखो अमिताभ बच्चन का जैसे बागबान मूवी में था, भाई सुबह उठे, मॉर्निंग वॉक पे गए, फिर चाय पी, बैंक गए, काम किया, आए, प्लांट्स को वाटर किया, फिर कुकिंग किया, रात को सो गए, चिल लाइफ स्टेबल, हाँ ही हू हल्ला नहीं, ठीक है। अगर आपको ज़िंदगी में स्टेबिलिटी पसंद है, आपकी Personality इस टाइप की और आप मैथ्स में स्ट्रांग हो, तो बाबू समझ जाना बैंकिंग career आपके लिए है। इसमें आप बहुत अच्छे से अपनी ज़िंदगी को शेप कर सकते हो। इसी के साथ ये वीडियो होती है फिनिश। हम बना रहे हैं courses after 12th commerce series, उस सीरीज़ का ये है वीडियो नंबर 3। पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको आई बटन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कोई डाउट है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। Will meet you all very soon in the next video. Bye bye.